नमस्कार दोस्तों, मैं एसके सिंह पिनाकल के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे डिविजिबिलिटी रूल के बारे में। दोस्तों स्पेशली बात करेंगे तीन के डिविजिबिलिटी रूल पर, मतलब तीन के विभाजन के नियम के बारे में बात करेंगे एक बहुत ही शानदार ट्रिक के साथ। तो आइए शुरू करते हैं। कॉन्सेप्ट क्या है दोस्तों, पहले जैसे कोई नंबर लिखा है three one four two five, अगर मैं दोस्तों पूछूं यह संख्या तीन से विभाजित है कि नहीं, तो हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, अभी तक हम लोग क्या करते थे, अगर संख्या के अंकों का योग, संख्या के अंकों का योग तीन से विभाजित है तो संख्या तीन से विभाजित होगी। संख्या के अंकों का योग मतलब तीन एक चार, चार चार आठ, आठ दो दस, दस पांच पंद्रह। संख्या के अंकों का योग दोस्तों पंद्रह है, तो इसलिए मैं कह सकता हूं यह संख्या तीन से विभाजित होगी। लेकिन दोस्तों एग्जाम में संख्या के अंकों का योग निकालते निकालते कहीं गलती भी हो सकती है योग करते टाइम, तो इसलिए हम लोग योग को इग्नोर करेंगे। तो आइए एक दूसरा मेथड यूज करेंगे दोस्तों। तो क्या करेंगे, योग करने की कोई आवश्यकता नहीं है। इसमें से हम तीन के गुणज नंबर को काटेंगे। जैसे यह तीन एक तीन का गुणज है तो तीन काटेंगे। और क्या है दोस्तों, चार दो छह, ये भी तीन का गुणज है। चार एक पांच दोस्तों ये भी एक गुणज है। तो हम लोग तीन के गुणज नंबर को बार बार काटेंगे। अगर सब कुछ कट जाए तो समझेंगे तीन का गुणज नंबर है। एक और लिखते हैं दोस्तों, three zero one four six two eight seven. दोस्तों देखा जाएगा यह संख्या तीन से विभाजित है कि नहीं। देखते हैं दोस्तों, तीन का गुणज, तीन के गुणज नंबर को काटेंगे बार बार दोस्तों। ये काटा, चार दो छह काटा, क्लियर दोस्तों, आठ चार बारह काटा, तो दोस्तों क्या बच गया, वन और सेवन आपका कटने से बच गया। इसका मतलब कि दोस्तों यह संख्या तीन से विभाजित नहीं है, यह संख्या तीन से विभाजित थी। एक और एग्जाम्पल लेंगे दोस्तों समझने के लिए, जैसे one two nine seven two eight थ्री। दोस्तों देखा जाएगा यह संख्या तीन से विभाजित है कि नहीं। देखते हैं दोस्तों, तीन के गुणज नंबर को काटेंगे, यह तीन का गुणज है, सात दो नौ, ये भी तीन का गुणज है, यह तो ऑलरेडी है ही है तीन का गुणज, आठ एक आठ और ये वाला वन कटेगा, नौ होगा आपका दोस्तों। वन कटने से बच गया, सॉरी दो कटने से बच गए, इसका मतलब है यह संख्या दो से विभाजित नहीं है, सॉरी तीन से विभाजित नहीं है। तो आइए क्वेश्चन लेते हैं जो आपके एग्जामों में पूछे जाते हैं। जैसे क्वेश्चन क्या है, three one two x four three two. पूछा गया है कि कहा गया है दोस्तों यह संख्या तीन से विभाजित है तो x का मान ज्ञात कीजिए। यह संख्या तीन से विभाजित है तो x का मान बताइए दोस्तों। तो क्या है दोस्तों, तीन से तीन कटेगा, दो एक तीन ये कटेगा, तीन से तीन ये कटेगा, चार दो छह ये आपस में कटेगा। तो दोस्तों आपका बच गया है केवल और केवल जीरो, इसका सॉरी केवल और केवल x। तो यहाँ पे x के मैं ऐसे मान रखूंगा जो दोस्तों तीन से कटने वाला नंबर बने। x के स्थान पे जीरो रख सकता हूँ, x के स्थान पे तीन भी लिख सकता हूँ, x के स्थान पे छह, x के स्थान पे नौ। तो दोस्तों x के स्थान पे इतने अंक लिखे जा सकते हैं। x के स्थान पे जीरो लिख सकते हो, थ्री लिख सकते हो, सिक्स और नाइन। तो इतने सारे अंक आप लोग दोस्तों लिख सकते हो। तो लेकिन आपने आंसर को ऑप्शन के अकॉर्डिंग देना है। तो दोस्तों अगर पूछा जाए x का न्यूनतम मान क्या है तो आप लोग कहोगे जीरो, न्यूनतम मिनिमम। अगर दोस्तों पूछा जाए x का मैक्सिमम मान क्या है तो कहोगे नौ। तो दोस्तों आपसे जनरली यही पूछा जाता है x के मान बताइए, x का न्यूनतम मान बताइए, x का मैक्सिमम मान बताइए, या फिर बोला जाएगा x के कितने मान संभव हैं। आपसे भी पूछ सकता है दोस्तों x के कितने मान संभव हैं, तो आप लोग कहोगे x के कितने मान हैं, एक दो तीन चार। तो आप लोग कहोगे x के चार मान संभव हैं। तो दोस्तों एक और क्वेश्चन लेते हैं, जिन लोगों को बातें क्लियर नहीं हुई तो समझने की कोशिश करें दोस्तों। हम लोग उदाहरण के दौरान पे लेंगे एक क्वेश्चन और, क्या है, three one four x four three two. तो दोस्तों कहा गया है यह संख्या तीन से विभाजित है तो x का न्यूनतम मान ज्ञात कीजिए। यह संख्या तीन से विभाजित है तो x का न्यूनतम मान बताइए। क्या बताना है दोस्तों, x की मिनिमम वैल्यू बताना है दोस्तों, x की मिनिमम वैल्यू बताना है आपको। तो क्या करेंगे दोस्तों हम लोग, यहाँ पे तीन के गुणज नंबर को काटा जाएगा, चार दो छह तीन और ये तीन कटा, तो आपका ये क्या बच गया, चार कटने से क्या बच गया, चार एक पांच प्लस एक्स, चार एक पांच प्लस एक्स, आपका ये कटने से बच गया। और कहा गया है पूरी संख्या तीन से विभाजित है, तो मैं कह सकता हूँ इस गोले के अंदर की वैल्यू भी तीन से विभाजित होनी चाहिए। तो आप लोग स्वयं बताइए, x का एक ऐसा मान बताइए जो तीन से कटने वाली संख्या बन जाए। x की एक ऐसी वैल्यू रखिए जो ये गोले के अंदर तीन से कटने वाली संख्या बन जाए। तो x के स्थान पे क्या लिख सकता हूँ, वन लिख सकता हूँ, मैं फोर लिख सकता हूँ दोस्तों। बस दो ही मान संभव हैं, लेकिन पूछा गया x का मिनिमम मान बताइए, x का न्यूनतम मान बताइए, तो दोस्तों आपका आंसर वन होगा। अगर पूछा जाता x का मैक्सिमम मान बताइए तो चार आपका जवाब होता। अगर पूछा जाता x के कितने मान संभव हैं तो आप लोग कहते चार, सॉरी x के दो मान संभव हैं। एक और लेंगे दोस्तों उदाहरण के तौर पे, जैसे मैं लिख रहा हूं nine three one four x two seven. आपसे पूछा जाना है दोस्तों, कहा गया यह संख्या तीन से विभाजित है तो x का, x का मैक्सिमम मान क्या होगा मेरे दोस्त। तो संख्या तीन से विभाजित है तो x का मैक्सिमम मान बताइए दोस्तों। देखते हैं, तीन के गुणज नंबर को काटेंगे, तीन का गुणज नंबर नौ है, ये भी तीन से कटेगा, ये भी कटेगा, सात दो नौ ये भी दोस्तों कटेगा। अब क्या बचा, चार एक पांच, चार एक पांच प्लस एक्स। तो दोस्तों अगर यह संख्या तीन से विभाजित है तो x का एक ऐसा मान बताइए जो तीन से कटने वाला नंबर बन जाए। तो कि x के स्थान पे दोस्तों वन और x के स्थान पे चार, दो ही मान रख सकते हो। ये तो ऊपर वाला और यहाँ वाला सेम हो गया, कोई बात नहीं दोस्तों। तो कॉन्सेप्ट हमें सीखना है, तो x के स्थान पे वन लिख सकते हैं या फिर फोर, लेकिन हमारे क्वेश्चन की शर्त क्या है, x का मैक्सिमम मान बताना है इस बार। तो दोस्तों हमारा x का मैक्सिमम मान चार होगा। अगर न्यूनतम मान पूछा जाता तो दोस्तों न्यूनतम मान दोस्तों वन होगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को यह बातें बहुत अच्छे से समझ आई होंगी। तो दोस्तों अगले वीडियो में हम लोग नाइन के डिविजिबिलिटी रूल के बारे में बात करेंगे और इनसे बनने वाले सभी क्वेश्चन को पढ़ेंगे दोस्तों। अगली वीडियो के लिए तब तक के लिए नमस्कार।